नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI classes में। दोस्तों, उत्तराखंड सामान्य ज्ञान की इस ऑनलाइन कोर्स सीरीज में आज हम यहाँ पे चर्चा करेंगे उत्तराखंड राज्य में पत्रकारिता का इतिहास। दोस्तों, उत्तराखंड सामान्य ज्ञान की इस ऑनलाइन कोर्स सीरीज में अभी तक हम हिस्ट्री और जियोग्राफी की, यानी उत्तराखंड हिस्ट्री और उत्तराखंड जियोग्राफी की लगभग 40 प्लस वीडियो बना चुके हैं। और जो हमारे यूट्यूब चैनल में अभी पहली बार आए हैं तो वो प्लेलिस्ट में जाकर इन वीडियो को चेक कर सकते हैं और वहाँ पर इन वीडियो को भी देख सकते हैं। तो आज हम यहाँ पे उत्तराखंड राज्य में पत्रकारिता के इतिहास के बारे में डिटेल्स यहाँ पे चर्चा करेंगे। डिटेल्स हम यहाँ पे डीपली आपको समझाने की कोशिश करेंगे और जो भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है उन पॉइंटों पे स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, हम आपके ला रखे हैं उत्तराखंड जीके ऐप, जिसमें आपको उत्तराखंड सामान्य ज्ञान detail notes, Uttarakhand GK MCQ practice set और Uttarakhand competitive exam previous year paper आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आपको जाना है अपने गूगल प्ले स्टोर में और यहाँ पे सर्च करना है उत्तराखंड जीके ऐप। यार यहाँ पे उत्तराखंड जीके ऐप आपको सर्च करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो उत्तराखंड जनरल नॉलेज 2020 के नाम से हमारा ऐप है और एसजे ग्रुप का ऐप है। तो इस ऐप को आपको इस क्लिक करना है और इसको आपने इंस्टॉल कर देना है और इसका आपको लुत्फ़ उठाना है। और अगर आपको ये ऐप अच्छा लगता है तो इसको आपको 5 रेटिंग देनी है और साथ ही साथ इसके बारे में कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें।
दोस्तों, आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है उत्तराखंड राज्य में पत्रकारिता का इतिहास। पत्रकारिता जो किसी भी देश या किसी भी राज्य का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग होता है और इसी प्रकार उत्तराखंड हो चाहे भारत देश हो, इसका एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है पत्रकारिता। और ये आज ही नहीं है, उस समय से यानी उस समय भी पत्रकारिता एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग हुआ करता, जब भारत में न तो मुगलों का शासन था, न यूरोपीय व्यापारी यहाँ पे आए थे और न ही यहाँ पे अंग्रेजी शासन था। पहले उस युग में भारत में क्या होता, बहुत सारे राजाओं को यहाँ पे शासन हुआ करता और राजा लोग क्या करते, अगर उनको एक राज्य से दूसरे राज्य में समाचारों का या सूचनाओं का आदान प्रदान करना होता तो वो पक्षियों के माध्यम से सूचनाएं भिजवाते थे या संदेश भिजवाते थे। या अगर उनको प्रजा में अपने नियम कानूनों को सूचना का नियम कानून को सूचित करना था प्रजा को, या कुछ अन्य बातें जो प्रजा को बतानी थी, तो एक व्यक्ति को चुनते थे और व्यक्ति को बताते थे। और फिर वो व्यक्ति क्या करता, एक चौराहे में जाकर ढोल बजाता या नगाड़ा बजाता और भीड़ एकत्रित होती और उनको मतलब एक व्यक्ति के माध्यम से राजा लोग क्या करते, प्रजा तक अपना संदेश पहुंचाते थे या अपने नियम कानूनों के बारे में जो उनको बताना था प्रजा को बताते थे। और इस व्यवस्था को उस टाइम कहते हैं मुनादी। किस नाम से जाना जाता है वो व्यवस्था? मुनादी के नाम से जाना जाता था। जब राजा लोग क्या करते थे, व्यक्ति के माध्यम से प्रजा में अपने संदेशों का आदान प्रदान करते थे। उसके बाद भारत में यहाँ पे मुगल आते हैं और मुगल यहाँ पे काफ़ी सालों तक शासन करते हैं। लेकिन मुगलों के शासनकाल में भी ये मतलब ये व्यवस्था ऐसी ही बनी रहती है। उसके बाद यहाँ पे आते हैं पुर्तगाली। और भारत में पत्रकारिता यानी प्रिंटिंग प्रेस खोलने का जो श्रेय जाता है वो किसको जाता है? पुर्तगालियों को जाता है। पुर्तगाली मुगलों के शासनकाल में ही यहाँ पे आते हैं। लगभग जब यहाँ पे अकबर का शासनकाल होता है, मुगल राजा था जो अकबर, वो यहाँ पे जब शासन कर रहा था उस टाइम यहाँ पे प्रिंटिंग प्रेस खोल जाती है। और कहाँ खोल जाती है सर्वप्रथम प्रिंटिंग प्रेस पुर्तगालियों द्वारा? वो खोल जाती है गोवा में। और कब? 1557 में गोवा में सर्वप्रथम भारत में पुर्तगालियों ने यहाँ पे प्रिंटिंग प्रेस खोली थी। और इस प्रिंटिंग प्रेस को खोलने का सबसे जो मुख्य उद्देश्य था उनका, वो था उनका अपने ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करना। और उन्होंने प्रिंटिंग प्रेस के माध्यम से, समाचारों के माध्यम से अपने ईसाई धर्म का काफ़ी प्रचार किया। तो भारत में पत्रकारिता यानी प्रिंटिंग प्रेस खोलने का श्रेय किसको जाता है? वो जाता है आपका पुर्तगालियों को। जबकि उत्तराखंड में दृष्टि अलग है। उत्तराखंड में क्या हुआ? उत्तराखंड में सर्वप्रथम किस विदेशी ताकत ने यहाँ पे शासन किया? वो किया यहाँ पे अंग्रेजों ने। तो अंग्रेजों को यहाँ पे उत्तराखंड में पत्रकारिता या प्रिंटिंग प्रेस हो गया, जो मतलब पत्रकारिता को शुरू करने का श्रेय किसको जाता है उत्तराखंड में? वो जाता है अंग्रेजों को। तो अभी मैंने आपको थोड़ा यहाँ पे भारत की पत्रकारिता के बारे में आपको समझाया और अब हम यहाँ पे शुरू करते हैं अपनी वीडियो जो हमारा टॉपिक का मुख्य था उत्तराखंड राज्य में पत्रकारिता का इतिहास। लेकिन इससे पहले आपको बता दूं कि अब आप हमें हमारे फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम या टेलीग्राम में फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे हम ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको वहाँ पर शेयर करते रहते हैं। दोस्तों, उत्तराखंड में पत्रकारिता के इतिहास का अध्ययन हम तीन भागों में यहाँ पे करते हैं: प्रथम चरण, दूसरे चरण की पत्रकारिता और तीसरे चरण की पत्रकारिता। तो प्रथम चरण की पत्रकारिता थी यहाँ पे 1842 से लेकर 1900, यहाँ पे मिस्टेक हुई थी, 1900 के बीच जितने भी उत्तराखंड में समाचार पत्र छपे उनका अध्ययन करते हैं हम प्रथम चरण में। और इस प्रथम चरण की जो पत्रकारिता थी वो क्या थी? अंग्रेज सरकार परस्त थी, यानी वो अंग्रेज सरकार की जो अच्छी अच्छी नीतियाँ थी उनका ही यहाँ पे मतलब उनको अपने समाचार पत्रों में छापती थी। कभी भी उसने अंग्रेज सरकार की जो जनता विरोधी नीतियाँ थी उनका कभी भी विरोध नहीं किया था, या जो भी सामाजिक मुद्दे थे, जो भी समस्याएं थी समाज में, उनका उसने कभी भी प्रचार प्रसार या अपने लेखों के माध्यम से क्या नहीं किया, मतलब विश्लेषण नहीं किया या अपने समाचार पत्रों में नहीं छापा, उनका प्रकाशन कभी नहीं किया। जबकि जो दूसरी चरण की पत्रकारिता थी वो थी यहाँ पे 1900 से लेकर 1939। और इस चरण में पत्रकारिता की दुनिया में सबसे ज़्यादा, मतलब उत्तराखंड की पत्रकारिता की जो इतिहास है उसमें सबसे ज़्यादा समाचार पत्र यदि छपे होंगे तो इसी दूसरे चरण में छपे थे। इसने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, चाहे वो स्वतंत्रता आंदोलनों में हो, चाहे वो जो भी सामाजिक मुद्दे हों, चाहे जो भी मतलब कुप्रथाएँ हों, उनको उजागर करने में दूसरे चरण की पत्रकारिता ने सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। और उसके बाद तीसरे चरण की पत्रकारिता तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण थी उत्तराखंड में। उत्तराखंड यहाँ पे स्वतंत्रता की ओर मतलब काफ़ी नज़दीक आ गया था। भारत यहाँ पे 1940 के बाद 1947 में भारत आज़ाद हो गया था। तो जो तीसरे चरण की पत्रकारिता थी उत्तराखंड में, इसने भी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी स्वतंत्रता आंदोलन में। तो आज हम यहाँ पे इन तीनों चरणों की जो तीनों चरणों की पत्रकारिता है उत्तराखंड में, इनके बारे में अलग अलग वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो आज की वीडियो हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे उत्तराखंड में पत्रकारिता का प्रथम चरण 1842 से लेकर 1900 के बीच जितने भी समाचार पत्र छपे होंगे उनके बारे में हम यहाँ पे डिटेल्स आज चर्चा करेंगे। दोस्तों तो यहाँ पे उत्तराखंड में जो पत्रकारिता का प्रथम चरण है ये मैं आपको बता चुका हूँ कि ये जो प्रथम चरण की जो पत्रकारिता थी ये क्या थी, सरकार परस्त थी। उस टाइम यहाँ पे उत्तराखंड में अंग्रेज़ों का शासन हुआ करता, काफ़ी जो उत्तराखंड का जो अधिकांश भाग है क्या है, अंग्रेज़ों के कब्जे में था। तो जो प्रथम चरण की पत्रकारिता थी इस समय जो अधिकांश पत्रों का संपादन और प्रकाशन किया गया वो किसके द्वारा किया गया था, अंग्रेज़ों के द्वारा ही वो किया गया था। और ये अंग्रेज़ क्या करते, जो अपनी इन्हीं की सरकार थी और अपनी सरकारों से जो मतलब अच्छी नीतियाँ थी उनका ही क्या करते, लगातार प्रकाशन करते अपने अखबारों में और अपनी सरकार का प्रचार प्रसार करते। लेकिन जो भी सामाजिक मुद्दे थे, जो भी समाज की जो समस्याएं थी, उनका इन्होंने कभी भी प्रकाशन नहीं किया। फिर भी मतलब इस प्रथम चरण में कुछ कुछ एकाध समाचार पत्र ऐसे थे जिन्होंने फिर भी काफ़ी कुछ हद तक सामाजिक मुद्दों को उठाया। तो हम आगे जानेंगे कि कौन कौन से वो समाचार पत्र थे। तो सबसे पहले इस चरण में जो सर्वप्रथम अखबार छापा गया, समाचार पत्र छापा गया, वो है हिल्स। हिल्स 1842 ईस्वी में इसकी स्थापना या ये समाचार पत्र का प्रकाशन कब हुआ हिल्स का, तो ये हुआ था 1842 में। हिल्स समाचार पत्र का प्रकाशन जॉन मैकिनन, किसने किया था ये, जॉन मैकिनन, जो कि एक पादरी था और ये एक अंग्रेज था। तो इसने यहाँ पे 1842 ईस्वी में हिल्स नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किया। और हिल्स नामक समाचार पत्र जो कि उत्तराखंड और उत्तरी भारत का प्रथम समाचार पत्र था। तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि उत्तराखंड का प्रथम समाचार पत्र कौन था, तो वो था हिल्स, जिसका प्रकाशन जॉन मैकिनन ने 1842 में किया। तो एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। और इसका प्रकाशन किस में किया गया, कौन सी लैंग्वेज में किया गया, तो वो ये किया गया आंग्ला भाषा। अब देखो आंग्ला भाषा, कई लोग कंफ्यूजन होते हैं कि आंग्ला भाषा क्या है। आंग्ला भाषा अंग्रेजी भाषा है, ठीक है। तो इंग्लिश भाषा में इस हिल्स नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किया गया था। वैसे शुरुआती दिनों में हिल्स नामक समाचार पत्र गाजियाबाद से छापा गया था, लेकिन उसके बाद जॉन मैकिनन ने क्या किया, मसूरी के सेमिनरी स्कूल में एक प्रिंटिंग प्रेस खोली और मसूरी के सेमिनरी स्कूल प्रिंटिंग प्रेस से हिल्स नामक समाचार पत्र को छापा। तो हिल्स नामक समाचार पत्र जो कि उत्तराखंड का प्रथम समाचार पत्र था, इसका प्रकाशन 1842 में और कहाँ से किया गया, उत्तराखंड में सर्वप्रथम ये कहाँ से किया गया, तो ये किया गया मसूरी के सेमिनरी स्कूल परिसर से। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको ये नोट करना है। उसके बाद जॉन मैकिनन ने the hills के संपादकीय के माध्यम से आयरलैंड और इंग्लैंड के आपसी संघर्षों को लेकर खूब चर्चाएं इन्होंने की थी। किसकी चर्चाएं की थी, मतलब इस समाचार पत्र में काफ़ी हद तक इन्होंने आयरलैंड और इंग्लैंड के मध्य उस टाइम क्या चल रहा था, संघर्ष चल रहा था, और इन्होंने उस समाचार पत्र में इसका काफ़ी प्रकाशन किया था। फिर क्या हुआ था, सन 1849-50 में जॉन मैकिनन द्वारा इस समाचार पत्र का प्रकाशन बंद कर दिया था। अब इसके बहुत सारे कारण मानते हैं इतिहासकार, कुछ मानते हैं आर्थिक आर्थिक गतिविधियों यानी आर्थिक कमी के कारण इन्होंने ये प्रकाशन बंद कर दिया था, या कुछ मानते हैं सरकार के दबाव के कारण, वो खैर अलग बात है। लेकिन 1849-50 में ये समाचार पत्र का प्रकाशन बंद हो गया था। और फिर यहाँ पे 1860 में डॉक्टर स्मिथ द्वारा the hills का प्रकाशन पुनः आरंभ किया गया और 1865 में इस समाचार पत्र का प्रकाशन बंद हमेशा के लिए बंद हो गया। तो 1842 से लेकर और 1865 तक यहाँ पे the hills नामक समाचार पत्र उत्तराखंड में रहा और ये काफ़ी उस टाइम का चर्चित समाचार पत्र था, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण, मतलब प्रथम चरण का ये सबसे महत्वपूर्ण अखबार माना जाता है। उसके बाद जो दूसरा समाचार पत्र छपा मेफिस लाइट, उत्तराखंड का दूसरा समाचार पत्र मेफिस लाइट, कब इसका प्रकाशन हुआ? 1845 में इसका प्रकाशन हुआ। और किसने इसका प्रकाशन किया या इसके प्रथम संपादक कौन थे? तो वो थे जॉन लेग। ये भी एक अंग्रेज थे और ये जॉन लेग झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के वकील रह चुके थे। कौन थे ये? जॉन लेग, जो कि झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के वकील रह चुके थे और इन्होंने 1845 में मेफिस लाइट नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किया। और कहाँ से किया इन्होंने? ये भी उत्तराखंड के मसूरी से किया। लगभग जो प्रथम चरण के सभी समाचार, अधिकांशतः जो समाचार पत्र थे उनका प्रकाशन मसूरी से ही किया गया। तो प्रथम चरण में मसूरी एक मुख्य केंद्र बन गया था उत्तराखंड में पत्रकारिता के इतिहास का। उसके बाद यह समाचार पत्र भी किस लैंग्वेज में छापा गया था? तो ये आंग्ला भाषी यानी अंग्रेज भाषी समाचार पत्र था, लेकिन अंग्रेजी अखबार होते हुए इसने अंग्रेज सरकार की नीतियों का विरोध किया। तो प्रथम चरण का एक बहुत ही महत्वपूर्ण मेफिस लाइट नामक समाचार पत्र था, जिसने मतलब सरकार परस्त होकर भी इसने क्या किया था, अंग्रेज सरकार की जो बुरी नीतियाँ थी, जो जनता की विरोधी नीतियाँ थी, उन नीतियों का इसने जमकर विरोध किया था। भले ये छपता अंग्रेजी भाषा में था और काफ़ी हद तक ये भी सरकार परस्त होने के बावजूद भी इसने सरकार की नीतियों का विरोध किया था। उसके बाद 1857 ईस्वी में इंग्लिशमैन क्लब मसूरी की बैठक में लॉर्ड डलहौजी के बारे में तो आप सभी जानते होंगे, लॉर्ड डलहौजी ने इससे साम्राज्य विरोधी अखबार करार दिया था, क्योंकि इस समाचार पत्र ने अंग्रेज सरकार, मतलब उस टाइम प्रथम चरण में ऐसे बहुत कम समाचार पत्र हुए जिन्होंने अंग्रेज सरकार की नीतियों का विरोध किया। तो उनमें से मेफिस लाइट मुख्य समाचार पत्र था जिसने अंग्रेज सरकार की नीतियों का विरोध किया, इसलिए लॉर्ड डलहौजी ने यहाँ पे इस समाचार पत्र को साम्राज्य विरोधी अखबार करार दिया। और कब दिया ये? 1857 में इंग्लिशमैन क्लब मसूरी में। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार एग्जाम में बन सकता है कि किस समाचार पत्र को लॉर्ड डलहौजी ने साम्राज्य विरोधी अखबार करार दिया, तो मेफिस लाइट को दिया था 1857 में इंग्लिशमैन क्लब मसूरी की बैठक में। उसके बाद जो तीसरा समाचार पत्र था उत्तराखंड का वो था समय विनोद। समय विनोद कब छापा गया? 1868 से लेकर 1878 तक ये पत्रकारिता की इतिहास में रहा। और देखो समय विनोद, इसका प्रकाशन 1868 में किया गया और उत्तराखंड का प्रथम हिंदी में प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र कौन था? तो समय विनोद था। बहुत ही महत्वपूर्ण है, एग्जाम में कई बार ये बन चुका है कि उत्तराखंड में सर्वप्रथम ऐसा समाचार पत्र कौन था जिसका प्रकाशन हिंदी में किया गया? तो वो था समय विनोद। साथ ही इसका हिंदी में नहीं, इसका उर्दू में भी प्रकाशन किया गया था। इस समाचार पत्र के संस्थापक व संपादक कौन थे? तो वो थे जयदत्त जोशी, जिन्होंने विनोद नामक समाचार पत्र इन्होंने यहाँ पे समय विनोद नामक समाचार पत्र छापा और यह एक पाक्षिक समाचार पत्र था। अब देखो पाक्षिक क्या होता है? पाक्षिक होता है जो 15 दिन में छपता है, ठीक है। देखो कोई मासिक होता है यानी जो एक महीने में आता है, कोई साप्ताहिक होता है जो 7 दिन में आता है, और कोई होता है पाक्षिक जो हर 15 दिन में छपता था या हर 15 दिन में आता था, प्रकाशन होता उसका। तो ये एक पाक्षिक समाचार पत्र था समय विनोद, जो कहाँ से छापा गया? नैनीताल से इसको छापा गया था। देखो प्रारंभ में जब ये छापा गया तो सिर्फ इसके 32 ग्राहक थे, जिसमें 17 तो भारतीय थे और 15 कहाँ के थे? वो थे यूरोपीय। और यह समाचार पत्र हिंदी और उर्दू दोनों भाषाओं में इसको क्या है प्रिंट किया जाता है, जिसमें आपको बता चुका हूँ। और 1878 में इसका प्रकाशन यहाँ पे हमेशा के लिए बंद हो जाता। तो समय विनोद जो कि 1868 से लेकर 78 तक रहा और ये उत्तराखंड का प्रथम हिंदी समाचार पत्र था। उसके बाद आया यहाँ पे मसूरी एक्सचेंज। मसूरी एक्सचेंज का प्रकाशन हुआ 1870 में, यानी स्थापना इसकी कब हुई? 1870 में। मसूरी एक्सचेंज का प्रकाशन 1870 में हुआ, लेकिन ये इतना अधिक विख्यात नहीं हुआ और कुछ समय के बाद ये भी बंद हो गया। तो इसके बारे में ज़्यादा विवरण कहीं मिला नहीं, क्योंकि इतना ये मतलब ज़्यादा प्रचलित ये समाचार पत्र यानी मसूरी एक्सचेंज ज़्यादा प्रचलित नहीं हुआ था उत्तराखंड। अब उत्तराखंड में आता है अल्मोड़ा अखबार। अल्मोड़ा अखबार का 1871 में यहाँ पे प्रकाशन होता है। प्रथम चरण का उत्तराखंड के पत्रकारिता का प्रथम चरण का सबसे महत्वपूर्ण अखबार था अल्मोड़ा अखबार, और इसके पीछे एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोचक कहानी है। इसमें क्या हुआ था कि 1870 ईस्वी में अल्मोड़ा में डिबेटिंग क्लब की स्थापना की गई थी और किसके द्वारा की गई थी? यहाँ पे बुद्धि वल्लभ पंत के द्वारा। देखो अल्मोड़ा अखबार पे मैं एक स्पेशल वीडियो बना चुका हूँ, तो यहाँ पे आप आई बटन मिल जाएगा, वहाँ पे भी आपको वो वीडियो मिल जाएगी, तो उस वीडियो को आप देख सकते हो। लेकिन फिर मैं इस वीडियो में आपको अल्मोड़ा अखबार में डिटेल्स जानकारी देता हूँ जितना हो सके। तो यहाँ पे 1870 ईस्वी में डिबेटिंग क्लब की स्थापना की जाती है बुद्धि वल्लभ पंत के द्वारा, और उसके बाद बुद्धि वल्लभ पंत की मुलाकात होती है तत्कालीन जो कमिश्नर थे विलियम म्यूर। कौन थे? विलियम म्यूर की मुलाकात होती है बुद्धि वल्लभ पंत जी से, और विलियम म्यूर बुद्धि वल्लभ पंत जी को सजेस्ट करते हैं कि वो एक समाचार पत्र का प्रकाशन करें, और विलियम म्यूर के कहने पर बुद्धि वल्लभ पंत जी 1871 में अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन कर देते हैं। अब देखो एक अंग्रेज कमिश्नर के कहने पर बुद्धि वल्लभ पंत जी ने अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन किया, अर्थात शुरुआत में ये किसकी नीतियों पे चल रहा था? अंग्रेज सरकार की नीतियों पे इस अखबार ने काम किया। अर्थात शुरुआत में ये अल्मोड़ा अखबार भी अंग्रेज सरकार परस्त था। भले जब बद्रीदत्त पांडे यहाँ पे इसके संपादक बन जाते हैं तो अब ये अलग ही दिशा में अखबार का वो रुख मोड़ देते हैं और फिर वो अंग्रेज सरकार की नीतियों का विरोध करते हैं। फिर मैं बाद में आपको बताऊंगा, लेकिन शुरुआत में मैं आपको बता दूं कि अल्मोड़ा अखबार भी क्या था, प्रथम चरण का ऐसा अखबार था जिसने शुरुआत में अंग्रेज सरकार की नीतियों का जमकर सपोर्ट किया था। बिल्कुल इसने सामाजिक मुद्दों को बहुत कम ही उसने उठाया था, अर्थात ये एक सरकार परस्त क्या था, समाचार पत्र था।
तो डिबेटिंग क्लब ऑफ अल्मोड़ा अखबार की स्थापना बुद्धिवल्लभ पंत जी ने की थी, ठीक है। अल्मोड़ा अखबार के पहले संपादक कौन थे? बुद्धिवल्लभ पंत थे, क्योंकि इन्होंने यहाँ पे स्थापना भी की थी अल्मोड़ा अखबार की 1871 में, और प्रथम संपादक भी वही थे। उसके बाद संपादक अल्मोड़ा अखबार के कौन कौन बने? तो वो बने सदानंद सनवाल जी, मुंशी इम्तियाज अली, जीवानंद जोशी, विष्णुदत्त जोशी संपादक रहे अल्मोड़ा अखबार के। उसके अल्मोड़ा अखबार में एंट्री होती है बद्रदत्त पांडे जी की, और जब बद्रदत्त पांडे जैसे ही अल्मोड़ा अखबार के संपादक बन जाते हैं 1913 में, तो अल्मोड़ा अखबार की जो नीतियाँ थी वो एक अलग ही मोड़, मतलब अलग ही दिशा में मुड़ जाती है। वो अब ये वो वाला अखबार नहीं रह जाता, पुराना वाला अल्मोड़ा अखबार जो कभी अंग्रेज सरकार परस्त हुआ करता, यानी जो कभी अंग्रेज सरकार की नीतियों का सपोर्ट करता। अब वही अल्मोड़ा अखबार जैसे ही इसके संपादक बन जाते हैं बद्रदत्त पांडे जी, इनको कुमाऊं केसरी के नाम से भी जाना जाता है। तो बद्रदत्त पांडे जो कि ये जनता से जुड़े हुए आदमी थे, और इन्होंने जो भी अंग्रेज सरकार की जनता विरोधी नीतियाँ थी, खुली बेगार प्रथा हो गया, जंगलात नीति विरोध में जो भी कानून बनाए थे अंग्रेज सरकार ने, जंगलात की जो नीति थी अंग्रेज सरकार की, उनका इन्होंने जमकर विरोध किया और अंग्रेज सरकार के विरुद्ध में लेख छापना शुरू कर दिया। तो सर्वप्रथम इन्होंने अंग्रेज सरकार की विरोध में 14 जुलाई 1913 ईस्वी को कुली बेगार प्रथा हो गया और जंगलात नीति के विरोध में इन्होंने अल्मोड़ा अखबार में बद्रदत्त पांडे जी ने सर्वप्रथम लेख छाप दिया। और इस लेख को देखते हुए तत्कालीन जो डिप्टी कमिश्नर थे अल्मोड़ा के, लोमस, उन्होंने बद्रदत्त पांडे को धमकी दी और कहा कि मैं आपके जो अल्मोड़ा अखबार है इसका प्रकाशन हमेशा के लिए बंद कर दूंगा। और इस का बदला लेने के लिए फिर बद्रदत्त पांडे ने अपने अल्मोड़ा अखबार में एक लेख छापा, एक शीर्षक छापा, भालूशाही शीर्षक। बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि भालूशाही शीर्षक किसकी ओर इंगित करता है, तो वो करता है तत्कालीन जो डिप्टी कमिश्नर था लोमस। भालूशाही शीर्षक में बद्रदत्त पांडे जी लिखते हैं कि वो फिरंगी मेरे पे बिगड़ चुका था, कभी पाँव पटकता है, कभी हाथ पटकता है और मेरे को घूर के देखता है। और भालूशाही शीर्षक में उन्होंने लोमस की तुलना की थी भालू से। उसके बाद क्या होता है कि 1918 में, अप्रैल 1918 में एक घटना घटती है। इस घटना में क्या होता है कि एक जो तत्कालीन डिप्टी कमिश्नर था लोमस, वो जाता है जंगल शिकार खेलने, मुर्गी के शिकार खेलने, और वो एक कुली से क्या करता है, शराब मंगवाता है। वो कुली शराब लेके तो आता है, लेकिन किसी कारणवश वो वहाँ पे लेट में पहुंचता है और वो उस कुली को लेट में आने के कारण उसको गोली से भून देता है लोमस। और इसके विरोध में बद्रदत्त पांडे जी इस घटना को देखकर काफ़ी आहत तो होते हैं और इस घटना में वो अपना एक लेख छापते हैं और इसका विरोध करते हैं। उसके बाद लोमस की काफ़ी निंदा होती है, जो भी अल्मोड़ा अखबार के माध्यम से लोमस मतलब समाचार पढ़ते हैं तो लोमस की काफ़ी निंदा करते हैं। फिर लोमस कहते हैं कि मैंने तो मुर्गी पे गोली चलाई, वो गलती से उस कुली को लग गई। लेकिन फिर अप्रैल माह में उस टाइम क्या होता है कि मतलब जंगल में शिकार खेलना क्या होता है, एक कानूनी अपराध माना जाता। फिर बद्रदत्त पांडे जी कहते हैं कि अगर आपने मुर्गी का शिकार किया तो अप्रैल माह में ये तो कानूनी अपराध है।
तो इस खबर मतलब फिर लोमस क्या करता है कि लोमस या अंग्रेज सरकार पर इतना प्रेशर आ जाता है जनता का कि वो अल्मोड़ा अखबार को ही प्रतिबंधित कर देते हैं, हमेशा के लिए इसको बंद कर देते हैं। फिर जैसे ही अल्मोड़ा अखबार 1918 में हमेशा के लिए क्या हो जाता है, बंद कर देता है। और जब अल्मोड़ा अखबार प्रतिबंधित होता है 1918 में, तो उस टाइम का जो गढ़वाली समाचार पत्र था, बहुत ही महत्वपूर्ण है गढ़वाल समाचार पत्र, इसने एक लेख छापा था, एक गोली के तीन शिकार, मुर्गी, कुल्ली और अल्मोड़ा अखबार। यानी ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, एक गोली से तीन शिकार कर दिए। लोमस ने कहा मैंने मुर्गी मारी, मुर्गी मरी कि नहीं मरी वो तो पता नहीं, लेकिन कुल्ली उस गोली से जरूर मर गया। और फिर इस गोली की वजह से अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन भी हमेशा के लिए बंद हो गया, इस पर भी प्रतिबंध लग गया। यानी एक कुल्ली के तीन शिकार, मुर्गी, कुल्ली और अल्मोड़ा अखबार। तो ये किसने छापा था, ये व्यंग किसने किया था अंग्रेज सरकार पे, वो क्या था, गढ़वाली समाचार पत्र ने। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। और उसके बाद 1918 में हमेशा के लिए क्या हो जाता है, बंद हो जाता है अल्मोड़ा अखबार। और 1918 में ही बजरत पांडे शक्ति नामक समाचार पत्र छापते हैं। खैर वो हम दूसरे चरण के जो पत्रकारिता है उसमें हम उसके बारे में पूरे डिटेल्स जानेंगे। उसके बाद आता है मसूरी सीजन 1872 में इसका प्रकाशन किया गया और किसने किया, तो कोलमैन और नॉर्थम ने 1872 में मसूरी सीजन का प्रकाशन किया। और कहाँ से किया, ये भी मसूरी से प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र था। और ये मात्र कितने सालों तक रहा, तो 2 वर्ष तक ये समाचार पत्र रहा और ज़्यादा ये प्रचलित नहीं हुआ, कोई खास प्रभाव इसने छोड़ा नहीं, इसलिए 1874 में ये हमेशा के लिए मसूरी सीजन बंद हो गया। उसके बाद सातवां यहाँ पे आता है हिमालय क्रांतिकाल। हिमालय क्रांतिकाल का प्रकाशन 1875 में किया गया, संपादक थे इसके जॉन नॉर्थम, और ये 1876 में ये भी बंद हो गया। तो ये मतलब ये अल्पकाल तक ये समाचार पत्र रही, इन्होंने ज़्यादा मतलब सुर्खियाँ बटोरी नहीं, जब ये मतलब पत्रकारिता के इतिहास में इन्होंने ज़्यादा सुर्खियाँ नहीं बटोरी, इतने ज़्यादा ये विख्यात नहीं हुए। उसके बाद the eagle 1878 में इसका प्रकाशन किया गया, मॉर्टन संपादक थे इसके, और 1885 में ये बंद हो गया था। तो ये थे तमाम समाचार पत्र थे उत्तराखंड के प्रथम चरण के 1842 से जो शुरू हुए थे और 1900 के बीच, जो उत्तराखंड के पत्रकारिता के इतिहास का प्रथम चरण माना जाता है, उसमें ये महत्वपूर्ण समाचार पत्र थे जिनके बारे में आपको स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स यहाँ पे आपको जानकारी दे चुका हूँ। तो आशा करते हैं आपको ये सारी जानकारी अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और वीडियो के बारे में कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि आप जो भी यहाँ पे उत्तराखंड कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो हमारे इस ऑनलाइन फ्री कोर्स से जुड़ सकें। और हम यहाँ पे आपको उत्तराखंड जीके का कंप्लीट सिलेबस बहुत जल्दी यहाँ पे कंप्लीट सिलेबस यहाँ पे मतलब संपूर्ण सिलेबस यहाँ पे कंप्लीट कराने की कोशिश करते हैं।